भाई यार आप में से बहुत ज़्यादा लोगों के कमेंट आए थे कि भैया Binance एप्लीकेशन के ऊपर अगर हमें लॉन्ग टर्म में यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करनी हो तो कौन से टोकन्स हम सेलेक्ट करेंगे, क्या प्रोसीजर रहेगा टोकन सिलेक्शन का। तो आज की वीडियो ये इसी बेस पे रहने वाली है भाई कौन से प्रोसीजर से आप टोकन की सिलेक्शन कर सकते हो ताकि आपको मैक्सिमम प्रॉफिट मिल पाए यहाँ पर, और आपका लॉस जो है वो सिर्फ एक या दो परसेंट लॉस रहेगा, क्योंकि हंड्रेड परसेंट तो प्रॉफिट कभी भी नहीं होता दोस्तों। तो आज हम इसी टॉपिक के ऊपर डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ मैं आपको वो स्ट्रेटजी बताऊंगा भाई किस तरह से आप जो टोकन सिलेक्शन है वो आपको करनी है। तो ये देखो हम होम पेज पे आ चुके हैं Binance एप्लीकेशन के। यहाँ पर कुछ ऊपर आपको टोकन देखेंगे, जैसे फेवरेट टोकन हो गया, hot tokens, gainer, losers, new listing, volume के अकॉर्डिंग और मार्केट कैप के अकॉर्डिंग। हमें चले जाना है यहाँ पर गेनर टोकन के ऊपर। गेनर मतलब वो टोकन्स आपको दिखाए जाएंगे जो पिछले 24 घंटे के बीच में अच्छे खासे पंप किए हैं। इसी तरह लूजर्स में वो दिखाए जाएंगे जो पिछले 24 घंटे के बीच में डंप डाउन देखने को मिला है। हमें जाना है गेनर टोकन के ऊपर और व्यू मोर पे चले जाना है, यानी यहाँ पर हमारे पास लिस्ट ओपन हो जाएगी उन टोकन्स की जो पिछले 24 घंटे में अच्छा खासा पंप किया। अब जो सबसे ऊपर टोकन आएंगे वो तो वो होंगे जो सबसे ज्यादा पंप हुए, जैसे एमडीएक्स टोकन ने लगभग 40% आज पंप लिया एमडीएक्स ने। इसी तरह पीडीए टोकन है लगभग 12% पंप लिया पीडीए टोकन ने। और नीचे नीचे जैसे जाओगे तो स्क्रॉल डाउन करोगे तो ये सभी टोकन्स आपको परसेंटेज वाइज ये दिखा देंगे भाई कितना ज्यादा पंप देखने को मिला आज इन टोकन्स के बीच में। अब हमें यहां से वो टोकन सेलेक्ट करने हैं जो प्लस एक या दो परसेंट से लेके छह या सात परसेंट तक बढ़े हों, उससे ज्यादा नहीं उससे कम नहीं, तो हमें वो टोकन सेलेक्ट करने हैं। दूसरा सिलेक्शन आपको इस बेसिस पे करना है जो उनका प्राइस है वो एक डॉलर से कम हो, ताकि हम अगर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं अपनी, जैसे सौ डॉलर दो सौ डॉलर में मिनिमम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो हमें ज्यादा से ज्यादा टोकन मिल जाए, जिससे क्या होगा हमारा ज्यादा से ज्यादा मुनाफा होगा। ठीक है, तो चलिए अब हम टोकन्स की सिलेक्शन करते हैं। मैंने आपको बताया भाई हमें वो सिलेक्ट करने जो एक दो परसेंट से ऊपर हो और छह सात परसेंट से नीचे हो, और साथ के साथ जिनका जो प्राइस है वो एक डॉलर से कम हो। अब एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम देखें तो यहां पर जैसे मैं स्क्रॉल डाउन कर रहा हूं, पहले मैं दो परसेंट से निकाल लेता हूं। ये मेरे वो टोकन्स है जो दो परसेंट से अप जा रहे हैं, तो मैं यहां से कुछ ले लेता हूं, जैसे ये हो गया टीआरएक्स टोकन। अब ये टीआरएक्स टोकन है जो इसका प्राइस है पॉइंट थर्टीन डॉलर, मतलब एक डॉलर से कम है। मैं इसको ओपन कर लेता हूं। अब ये देखो टीआरएक्स यूएसडीटी का पेयर ओपन हो चुका है हमारे पास, और जिसका प्राइस है वो मात्र पॉइंट तेरह डॉलर है, यानी अगर मैं सौ डॉलर की इन्वेस्टमेंट करूं तो मुझे बहुत ज्यादा टोकन्स मिल जाएंगे यहां पर। ठीक है, तो मुझे क्या करना है, यहां पर जाना है। उसके बाद यहां पर आपको ऑप्शन आ रहा होगा पहले प्राइस का, फिर इंफॉर्मेशन को, थर्ड ऑप्शन आता है ट्रेडिंग डाटा का। ट्रेडिंग डाटा हमें यह बताता है भाई इसकी पिछले दिनों में किस तरह का ट्रेड देखने को मिला, कैसा फ्लो देखने को मिला, मनी फ्लो कैसा देखने को मिला, साथ के साथ कितने ज्यादा लोगों ने इसके बाय किया, जो बाय करने वाले लोग थे वो कैसे लोग थे, मतलब वो मीडियोकर लोग थे या बड़ी वेहल अकाउंट थी, वो किस तरह के लोग थे, वो सारा डाटा हमें ट्रेडिंग डाटा जो है ये हमें प्रोवाइड करा देता है। और यही हमारी हेल्प करता है भाई किस टोकन के ऊपर सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट देखने को मिले बड़े बड़े मतलब वेहेल्स अकाउंट के। तभी तो यार वेहेल अकाउंट जो होते हैं, मैं आपको पहली मैं बस साफ कर देता हूँ, व्हेल अकाउंट जो अपनी इन्वेस्टमेंट करते हैं ना जिस टोकन के ऊपर, तो उनकी 90% इन्वेस्टमेंट उस टोकन के ऊपर रहती है जो सबसे ज्यादा पंप करने वाला होता है आने वाले कुछ दिनों में, ठीक है। इसीलिए वो हमेशा प्रॉफिट में रहते हैं, वो लॉस में नहीं रहते जो व्हेल अकाउंट होते हैं, इसलिए वो करोड़ों करोड़ों की इन्वेस्टमेंट करते हैं वहां पर। तो हमको क्या करना है, ट्रेडिंग डाटा पे आना है। ट्रेडिंग डाटा पे आने के बाद आपको यहाँ दिख रहा होगा मनी फ्लो एनालिसिस। अब यहाँ पर ये 15 मिनट का है, फिर 30 मिनट का, फिर 1 घंटे का, फिर 2 घंटे का, 4 घंटे का, आपको यहाँ पर एक दिन का कर देना है, मतलब लास्ट 1 डे का, यानी लास्ट 24 घंटे का डाटा। अब ये आपके सामने जो ग्राफ यहाँ पर नजर आ रहा है वो पिछले 24 घंटे के डाटा का ग्राफ आपके सामने नजर आ गया। ग्राफ को बाद में रीड करेंगे, उससे पहले थोड़े से स्क्रॉल डाउन करोगे, नीचे आओगे। अब यहां पर आपको चार ऑप्शन दिख रहे हैं, ऑर्डर्स का, बाय का, सेलिंग का और इनफ्लो का। अब यहां पर ऑर्डर्स में आपको दिख रहा है सबसे पहले लार्ज। लार्ज ऑर्डर का मतलब है व्हेल अकाउंट्स, यानी व्हेल अकाउंट ने इसमें कितनी इन्वेस्टमेंट अपनी की है, साथ ही साथ व्हेल अकाउंट ने इन्वेस्टमेंट के बाद कितनी सेल कर दी है और कितना इनफ्लो, इनफ्लो मतलब अभी भी मार्केट में कितना पैसा पड़ा है। एग्जाम्पल के तौर पर इन्होंने क्या किया, निन्यानवे नाइनटी नाइन मिलियन की इन्वेस्टमेंट की थी, 95 मिलियन अपना निकाल लिया और लगभग 3 मिलियन अभी भी मार्केट में घूम रहा है, ठीक है। अब आपको चले जाना टोटल पे। टोटल पे दिख रहा होगा आपको भाई 335 मिलियन की इन्वेस्टमेंट हुई थी, 286 निकल चुका और 49 मिलियन अभी भी घूमता हुआ नजर आ रहा है मार्केट के बीच में। उसके बाद आपको चले जाना है, यहां पर आपको नजर आ रहा होगा 24 घंटे का लार्ज इनफ्लो। लार्ज इनफ्लो का मतलब क्या, व्हेल अकाउंट का डाटा यहां पर दिखाएगा। 5 दिनों का लगभग ये डाटा दिखाता है यहाँ पर। तो 5 दिनों के अकॉर्डिंग पहले 2 दिन आपने देखा भाई ज्यादा सेलिंग हुई, फिर परचेजिंग ज्यादा हुई और उसके बाद थोड़ी सी सेल हुई और परचेजिंग फिर से चल रही है। इसका मतलब क्या है, यहां पर जो व्हेल अकाउंट है वो एक्टिव है इस टोकन को खरीदने के लिए। आप इस टोकन में बेफिक्री से तुरंत इसको परचेज कर सकते हो। ये तरीका है, ये स्ट्रेटजी है गाइस, अप्लाई करके देखना, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और मात्र 7 दिनों मतलब एक हफ्ते के बीच में ही आपको पता लग जाएगा भाई इसका जो पंप है, मतलब जो प्राइस है वो कितनी ज्यादा पंप करता हुआ नजर आएगा, क्योंकि व्हेल अकाउंट जहां पर इन्वेस्टमेंट करेगी वहां पर आपको हमेशा प्रॉफिट देखने को ही मिलेगा। तो ये आप समझ चुके होंगे। अब मैं एक और एग्जांपल से आपको समझा देता हूं कोई दूसरे टोकन से। ये तो हमारा ये होगा। अब हम दूसरा टोकन देखते हैं जिसका जो प्राइस है वो एक डॉलर से कम होना चाहिए। तो चलिए मैं यहां पर देख लेता हूं। अब जैसे ये टोकन है VTHO, जो VTHO है ये USDT के पेयर में इसका point zero zero two dollar इसकी प्राइस। अभी ट्रेडिंग डाटा पे चलते हैं। ट्रेडिंग डाटा पे जाने के बाद मैं चला जाऊंगा यहाँ पर लास्ट के एक दिन पे, मतलब पिछले 24 घंटे के डाटा के अकॉर्डिंग। अब पिछले 24 घंटा में डाटा में मुझे ये पता लगा यहाँ पर भाई जो मेरा ओवरऑल है, मतलब टोटल है जो, वो बाय 608 मिलियन है, सेलिंग 623 मिलियन है, यानी लगभग लगभग 15 मिलियन अभी मतलब सेल ज्यादा कर दिया है, परचेजिंग कम की है देखने के बीच में। उसके बाद अगर हम इसमें इनफ्लो की बात करें व्हेल अकाउंट की, तो व्हेल अकाउंट इसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। पिछले 5 दिनों के अगर देखें तो सिर्फ एक दिन सेलिंग देखने को मिली थी, बाकी दिन इन्वेस्टमेंट देखने को मिल रहा है। इसका मतलब क्या है, इसमें हाई पंप जाने के बहुत ज्यादा चांसेस है इस टोकन के बीच में, क्योंकि व्हेल अकाउंट जिस टोकन में पिछले 5 दिनों से लगातार इन्वेस्टमेंट कर रहा हो तो इसका मतलब वो क्या है, हाई पंपिंग जाने के मतलब चांसेस है।
इसका मतलब ये है गाइस भाई लास्ट पाँच दिनों में इसमें सबसे ज़्यादा व्हेल अकाउंट ने इन्वेस्टमेंट किया, लेकिन
इसमें आपको ध्यान ये देना है भाई इसमें इन्वेस्टमेंट तो कर रहे हैं, इसमें लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट वो नहीं कर रहे हैं। मतलब क्या है, वो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, टाइम देख के वो तुरंत निकाल ले रहे हैं अपना, यानी प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, निकाल रहे हैं, फिर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, निकाल रहे हैं। यही कारण है यहाँ पर जो इनफ्लो है वो प्लस में नहीं है। सिर्फ इसमें क्या चीज है, पूरा परसेंटेज जो मार्जिन अगर देखें तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है भाई, जितना डाला उतना निकाला, तो ये चीज है। लेकिन ये आपको प्रॉफिट देगा क्योंकि लगातार पांच दिनों से वही अकाउंट इसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और टर्नआउट बाहर निकाल रहे हैं, फिर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, टर्नआउट बाहर निकाल रहे हैं। तो ये बहुत अच्छा टोकन है अगर आप परचेज आउट करते हो इस तरह के टोकन को। तो चलो एक और एग्जांपल मैं दे देता हूं आपको भाई ये स्ट्रेटेजी समझाने के लिए। होप सो आप अभी तक कुछ समझ चुके होंगे। अब मान लो ये कोई टोकन है एडीएक्स, इसको मैं ओपन कर लेता हूं। प्राइस देख सकते हैं पॉइंट सिक्सटी डॉलर मात्र इसका प्राइस है। ट्रेडिंग डाटा की तरफ चले जाते हैं और पिछले एक दिन का हम डाटा यहां पर ले लेते हैं। अब पिछले एक दिन के डाटा के अकॉर्डिंग आप यहां पर सीधा ग्राफ में देखोगे नीचे, यहां पर देखने की जरूरत नहीं है भाई, ऑर्डर्स में आप सीधा यहां पर ओवरफ्लो देखो, यहां पर इनफ्लो देखो, सॉरी लार्ज इनफ्लो, तो आपको पता लगेगा व्हेल अकाउंट ने सिर्फ पहले दिन इन्वेस्टमेंट की थी, उसके बाद सारा पैसा निकाल लिया। इसका मतलब इसको परचेज आउट करके आप हमेशा लॉस में ही जाओगे। जरूरी नहीं हर टोकन में आपको इन्वेस्टमेंट करनी है, तो इन्वेस्टमेंट करने का भी एक जरिया होता है, तरीका होता है, वो मैं आपको बता चुका हूं। चलो एक टोकन और मैं देख लेता हूं यहां पर जिसका प्राइस थोड़ा सा कम हो। अब ये देख लेते हैं हाई फाई जो टोकन है ये लगभग पॉइंट फोर्टी थ्री डॉलर है। ट्रेडिंग डाटा की तरफ इसके चले जाते हैं। यहाँ पर ट्रेडिंग डाटा में जाने के बाद पिछले एक दिन में डाटा में चले जाते हैं और यहाँ पर अगर हम नजर दौड़ाए तो आपको यहाँ पता लगेगा भाई जो लार्ज पिछले पांच दिनों का इनफ्लो है, लार्ज इनफ्लो, उसके बीच में मैक्सिमम परचेजिंग देखने को मिली है और करंटली पिछले दो दिनों से लगातार परचेजिंग देखने को यहाँ पर मिल रही है। आपको भी यहाँ पर नजर आ रहा होगा। तो आप यहां से भी अंदाजा ला सकते हो भाई कितनी ज्यादा व्हेल अकाउंट इसमें एक्टिव है परचेज आउट करने में, यानी यहां पर इस टोकन को भी आप लेके खरीद के रख सकते हो। बस एक चीज का ध्यान जरूर देना आपको, जितने भी मैं टोकन्स बताएं आपको, मतलब जिस जिस तरीके से आपने देखने ये टोकन्स आप परचेज आउट करके इनका रखोगे, इन पे जो ध्यान है वो आपको हर एक घंटे दो घंटे में देता रहना पड़ेगा, क्योंकि जो व्हेल अकाउंट है वो ये नहीं पता किधर फ्लो कर जाए। लेकिन अगर एक घंटे दो घंटे में आप ध्यान दे रहे हो, जैसे कुछ काम कर रहे हो एक घंटे में देख ले खोल के, तो आपको जैसी प्रॉफिट मिले तुरंत वहां से निकल जाओ। इसलिए मैंने बोला है भाई ये जो है एक डॉलर से कम वाले ही परचेज करने ताकि आपको मैक्सिमम प्रॉफिट हो सके। मान लो आपने इन्वेस्टमेंट सौ डॉलर की किया, आपने कोई टोकन जैसे डॉग टोकन परचेज कर लिया जिसका प्राइस पॉइंट जीरो जीरो सेवन है, अब आप सोचो कितने ज्यादा टोकन आपको मिल जाएंगे और इसका प्राइस थोड़ा सा भी फ्लक्चुएट करता है, थोड़ा सा प्लस में जाता है, तो आप उसी सौ डॉलर से आराम से दो सौ डॉलर नहीं तो डेढ़ सौ डॉलर, एक सौ चालीस डॉलर तो ईजिली बना पाओगे। तो ये सबसे बेस्ट स्ट्रेटजी है गाइस, इस स्ट्रेटजी का यूज करके आप बहुत अच्छी इनकम जनरेट कर सकते हो। अगर अभी भी किसी को डाउट है भाई किस तरह से हम इस पे, मतलब किस तरह से अभी आपको अगर डाउट लग रहा है भाई नहीं हमें नहीं समझ आया
एक बार फिर से ब्रीफली बता दीजिए, तो मैं फिर से एक बार आपको बता दूंगा। और अगर आप चाहते हो भाई मैं परचेज करके आपको पूरा एक्सप्लेन करूं और फिर थोड़े दिनों में प्रूफ दिखाऊं, वो भी मैं दिखा दूंगा, आप कमेंट करके मुझे बता देना। होप सो आप समझ चुके होंगे, अगर समझ गए तो लाइक जरूर कर देना और कमेंट्स में लिख देना हाँ भाई समझ में आ चुका है। अगर नहीं आया तो वो भी लिख देना नहीं भाई समझ में नहीं आया, आप एक बार परचेज करके हमें ब्रीफ में बता दीजिए, तो वह मैं बता दूंगा। होप सो वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, लाइक करे बिना मत जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys.